नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल जर्धारी क्लासिज में दोस्तों उत्राखंड हिष्टी का आज ये 13 लेक्चर है और हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं उत्राखंड में बिटिस सासन के बारे में बिटिस सासन का आज इस सेकंड पार्ट है दोस्तों और इसका जो फर्ष्ट पार्ट था यानि लेक्चर बारा उसमें हमने आपको कुमाओं के जो परतम कमिशनर थे ये गार्णर से लेकर हैनरी रेमजी तक कम्पलीट करा दिया था जो भी महत्तपॉर्ण फैक्ट से दोस्तों कुछ अब बेटियों के यहां पर कमेंट आ रहे थे कि जो सर हैनरी रेमजी हैं इनका कारेकाल यहां पर कमिशनर का कारेकाल 856 से सुरू होता है 884 तो हैनरी रेमजी ने 848, 850 या 877 में कारे कैसे कराए दोस्तों बहुत अच्छा कमेंट था और जहां पर आपको ड बड़ी पोस्ट होती है तो सिधे कमिशनर तो कोई ब्यक्ति बनेगा नी यानि उससे पहले वहां पर काम कर रहा है वहां पर अधिकारी रहे चुका है तो दोस्तों जो हैनरी रेमजी था इसकी लोक प्रियता का यह भी बड़ा कारान था कि इसको काफी समय हो गया था कुमा कमिशनर बना उसके बाद उसने को कारे कराए तो इस परकार से आपको यहां पर दियान लगना है और यह कोई मनलब ऐस तो बहुत सारे उधान देखने को मिलते हैं बहुत सारे बेक्ति ऐसे हैं जो पहले से लगातार क्या रहते हैं वहां पर कार रहते हैं और वहां पर जोर्ज टोमस लुशink टन के कारेकाल में यह होते हैं दोस्तों अधारसो बियालिस में उपरी गंगा नहर का निर्मान कारे पूरा होता है, तो इसमें भालत का गवर्नर जनर्र कौन था? डल हो जी. लोर्ड डल हो जी तो अगर उतराखन की बात की जाए, कुमाऌ कमिशनर की बात की जाए तो जब निर्मान कारे प्रारम होता है ऊपरी गंगा नहर का तो जोर्ज टोमस लूशिंग्टन उससमें कुमाओं कमिशनर थे जबकि 864 में जब निर्माण कार्य पूरा हो जाता है तो उससमें कौन थे याँ पर कुमाओं कमिशनर जॉन हैलिन बैटन तो ये भी आप नोट कर सकता है एक्जाम में दोस्तों इस प्रकार से कुशन पूछा जा सकता है वैसे उपरी गंगार नहर के निर्माण के बार में हम आदको हरदवार दिश्टिक वाली जो सीरीज थी उसमें बता चुके हैं और आगे आप नदी सिटम पढ़ाएंगे तो इसके बार में काफी डिटेल साब को आप बताए जाएगा दोस्तों आज की वीडियो है आज की वीडियो हमने शुरू करने हैं आप जो भी अन्य कमिशनर है ठीक है कवर कम्प्लेट कर देंगे फर्स्ट वीडियो में हमने आपको इगार्णर से लेकर हैनरी रेमजे तक करा दिया है और दोस्तों इसके डिटेल्स वाले नौट्स आपको हमारी हिस्टी की एबुक में मिल जाएंगे जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रूसन में दिया प्रकाल से दोस्तों अठार्णर से लेकर सता सितक अब दोको इसके कारेकाल की प्रमुग घटनाएं एक तो एच जी रोस जब कमाओं कमिशनर था उस समय भारतिया राष्टिया कॉंग्रेस याईनि आई एन एस इंडियान नेशनल कॉंगरेस की स्थापना होती है कब होती ह अठार्णर से अठार्णर से प्रकाल से दोस्तों कुछा जा सकता है कि भारतिया राष्टिया कॉंग्रेस की जब सतापना हुई ऐस समय कुमाओं कमिशनर कौन था तो वो था हट्र duyा रोस और जब 88 280 में इन इनि नेशनल कॉंगरेस की सतापना होती है किसके द्वारा होती है ए ओ हुम द्वारा और जो भारते राष्ट्या कॉंग्रेस का पर्थम अधिवेशन होता है 885 में होता है का होता है बंबई में और किसकी अधियक्सा में ब्योमेश चंदर चटर जी की अधियक्सा में ये पहला अदिवेशन होता है कॉंग्रेस का 885 में बंबई में एक तो ये परमो गटना थी दूसरी गटना थी दोस्तों ये काफी important है क्योंकि ये कई बार exam में बन चुका है उत्राखन के exam में 887 में गडवाल राइफल की इस्थापना होती है अब देखो ये तो आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर अभी क्या है British सासन चल रहा है और जो भी सैनिक होंगे वो British सेना के अंदर रगत आएंगे इसमें बहुत सारे गडवाली सैनिक थे बहुत सारे कुमाउनी सैनिक थे तो ये उसमें British सेना के British सेना के और से विविन युद्धों में भाग ले थे इन में से एक नाम है दोस्तों काफी महत्पूर नाम आपके बता रहा हूं बलभद्र सिंग नेगी बलभद्र सिंग नेगी ये भी ये गडवाल के थे और इन्होंने इन्होंने दोस्तों अफगान युद्ध के दोरान जब आंगला और अफगान युद्ध चल रहा था उसमें बहुती महत्पूर भूमिका निवाई थी बलभद्र सिंग नेगी ने ये गडवाल के थे और इनकी इस महत्पूर भूमिका के लिए 1879 में ने ओर्डर ओफ मेरिट सम्मान से भी सम्मानित किया गया सेना के सम्मान होता है ओर्डर ओफ मेरिट सम्मान 1879 में बलभद्र सिंग नेगी को दिया गया था इनकी महत्पूर भूमिका के लिए इनके साहस के लिए अब दोस्तों जब बलभद्र सिंग नेगी यहाँ पे इन्होंने ही प्रस्ताव रखा था अगर एक्जामे इस प्रकार से क्वेशन बनता है कि गड़वाल राइफल का जो प्रस्ताव रखा था वो किसने रखा था या उसकी स्थापना में महित्पूर्ण भूमिका किसने निभाई थी बलभद्र सिंग नेगी ने और ततकालिन जो फील्ड मार्सल थे बर्टिश सेना के फ.f. रोबर्ट ये ततकालिन क्या थे दोस्तों फील्ड मार्सल थे इन्होंने ये तक कहा था कि जिस कौन में बलभद्र जैसा आदमी पैदा हो सकता है जो कुम बलबदर जैसा आदमी पैदा कर सकती है उसकी एक अलग बटालियन होना जरूरी है उसकी अलग बटालियन होनी चाहिए ठतकालियन जो फील्ड मार्स ओ थे F.F. रोबर्ट इन्होंने ये कहा था तो बलबदर सिंग नेगी ने इसका प्रस्ताव रखा था और उसके बाद दोस्तों 5 मई 5 मई 1887 को गड़वाल राइफल की इस्थापना होती है अब गड़वाल राइफल की इस्थापना कहा की गई क्वेशन बन सकता है तो गड़वाल राइफल की इस्थापना की गई अलमोडा में उसके बाद दोस्तों क्या होता है गड़वाल रेजिमेंट का जो मुख्यला बनाये जाता है कालो डाना बनाये जाता है यहां तक हो गया अलमोडा उसकी इस्थापना की गई मुख्याला कहां बनाए गया हाथ ची दोस्तों आपको नोट करनी है मुख्याला बनाए गया कालो डानडा अब ये उस समय इसका नाम कालो डानडा था इसलिए मुख्याला बनता हूँ लेकिन दोस्तों जब ये मुख्याला बनता है तो ततकालीन जो भारत के वायस रहा है ते लेस्टाउन तो इसलिए कालोडाना का नाम क्या रखा गया लेस्टाउन रखा गया अब भी इसका नाम क्या है लेस्टाउन है ततकालीन जो वायस रहा है लेस्टाउन उनके नाम पर इसका क्या रखा गया यहां पर इस कालोडाना क की डेट है जबकि गड़वाल राइफल या गड़वाल रेजिमेंट की इस्थापना कव की गई पांच मई 1887 को तो यह दोनों डेट दोस्तों काफी इंपोर्टेंट है और उसके बाद जैसे आप सभी जानते हैं देखो गड़वाल राइफल में या गड़वाल से बहुत सा देखो बेटिसों को भी ये पता चल गये था कि गड़वाल राइफल जैके जो गड़वाल के लोग है एक तो ये वीर है एक सासी है और इनको सेना में भरती करना जरूरी है और इनके सम्मान के लिए एक अलग राइफल अलग बटालियन या जो अलग रेजिमेंट है उसकी इस्थापना करना भी जरूरी है और आगे चल कर आपने देखा होगा जब पर्थम विश्वयुद होता है तो तीन जो दोस्तों विक्टोरिया क्रोस प्राप्त सेनिक होते हैं वो गड़वाल रेजिमेंट के ही होते हैं यानि तीन विक्टोरिया क्रोस मिले थे पर्थम वि पॉस्टिया कॉंग्रेस की स्थापना भी H.G. रोस के सासनकाल में होती है ये इंपोर्टन्ट है उसके बाद H.G. रोस के बाद जो नेक्स्ट यांपे कमिशनर नियुक्त किये जाते हैं J.R. ग्रिक इनके सासनकाल जो रहा 1887 से लेकर 1887 से लेकर 1889 तक मुख्या घटना क्या ह है कि 1889 में हत्यारों को रखने के लिए लाइसेंस नीती अपनाई जाती है किसके कारेकाल में J.R. ग्रिक के सासनकाल में या कारेकाल में दुखो लाइसेंस नीत अपनाने की आउसकता क्यों पड़ी बिटेसस को उस समय क्या होता था एक तो यहां के जो ब्यक्ति थे यहां क गया था कि कहीं अगर इन लोगों ने विद्रोह कर लिया है तो इनके पास इतने जादा हतियार है और हमें पता भी नहीं है कि किसके पास हतियार है क्योंकि लाइसेंस उस समय हुआ नहीं करते थे अगर इन लोगों ने हतियार उठा दिये तो हमारी मनलब खेर नहीं है हमें यहाँ से छोड़ना पड़ेगा यह कभी भी हम ही क्या कर सकते हैं विद्रो कर सकते हैं और मार सकते हैं तो इसलिए इन्होंने बड़ी चालर किसे दोस्तों 1889 में हत्यारों को रखने के लिए लाइसेंस नीत्या अपनाई सभी के हत्यार जब्ट कियेगे सिर्फ वही यहाँ प पर हत्यार नहीं रख सकता था तो 1889 में हत्यारों को रखने के लिए लाइसेंस नीत्या पर अपनाई गई थी उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट कमिशनर बनते हैं जी ई और स्किन 1889 से लेकर 1892 तक और इसके सासनकाल की महत्वण घटना यहाँ पे कुमाओं कमिशनरी को दो जनपदों में विभाक्त किया जाता है यानि दो जनपदों का गठन किया जाता है कौन कौन से हो जनपद अठारसो इकारणे में कुमाओं को दो जनपत अलमोडा और नेनिताल जनपत में बाटा गया तो नेनिताल जनपत की स्थापना कब भी दोस्तों या नेनिताल जनपत का गठन कब हुआ अठारसो इकारणे में और इसी प्रकार से अलमोडा जन्पत का भी गठन कब हुआ अठारा सू इकारणे में दोनों यहाँ पर आपको नोट करना है चूँकि कई बारी एक्जामें पूछा जाता है और किसके कारेकाल के दोरान तो G.E.R.S. किन के दोरान यह महत्वपूर्ण घटना हुई थी उसकी बाद दोस्तों जो नेक्ट यहाँ पर कमिशनर बनते हैं D.T. G.E.R.S. इसका कारेकाल है 1892 से लेकर 1894 तक इसके कारेकाल के दोरान 1893 में यानि 833 में दोस्तों मुक्तेशवर मुक्तेशवर का है आपका नेनिताल में है तो नेनिताल के मुक्तेशवर में पसू संस्थान की इस्थापना की गई अनुसंद्धान संस्थान अब देखो आए भी आर आई यानि इंडियन वेटिनरी रिसर्च इंस्ट्यूट यह मुक्तेशवर में कब इस्थाविच क्या गया 1893 में इस समय कुमाओं कमिशनर कौन था D.T. गैवर्स अब देखो वैसे इसक काफी डिटेल्स आपको बता रखा पहले ही जब मैंने आपको उत्राखन के परमुक संस्थानों के बारे में बताया उत्राखन के जितने भी संस्थान है चाए वो सेंट्रल लेवल के हैं चाए वो राजे इस्तरिया हैं सभी दोस्तों संस्थानों के बारे में काफी डिटे इसकी स्थापना वैसे 1889 में पूर्णे में होती है लेकिन बाद में इसका नाम भारत्य पसुचिकित्सा अंसन्नान संस्थान यानि इंडियन वेटनरी रिसर्थ इस्ट्यूट रखा जाता है और इसको स्थापित क्या जाता है मुक्तेश्वर में 1893 में तो इसलिए आई वी आराई के जो इस्थापना होती है वो 1893 में ही होती है का होती है मुक्तेश्वर में होती है और दोस्तों 1915 में 1915 में क्या होता है कि इज्जत नगर में इसका मुख्य केंदर वर्तवान में इज्जत नगर है ये भी आपको नोट करना है लेकिन अगर मुक्तेश्वर का प्र जोगी एक्जाम carved के बंसकता है कि जब भारत की पहली वन नीति यानी forest policy लागू की गई थी तो उस समय कुमौ कमिशनर को डी टी गैवर्ट्स और इसका उद्देश क्या था इस वन्यतिका तो वनों से अधिक से अधिकर राज्वस्वा प्राप्त करना यही इसका प्रमु क्या था उद्देश था उसके बाद दोस्तों कमिशनर बनता है E.E. ग्रिज 1894 में से लेकल 1889 तक और इसके सासनकाल की वैसे ज़्यादा बिसेस कोई महतपूर्ण घटना नहीं है लेकिन 1889 में पहली बार जो प्रतक उत्राखन प्रांद की मांग वो किसके समकक्ष रखी गई थी महारानी विक्तोरे क समकक्ष रखी गई थी तो कब रखी गई थी 1897 में प्रतक उत्राखन प्रांद की ये मांग रखी गई थी उसके बाद नेक्ष्ट कमिशनर दोस्तों R.E. हैंबलीन इसका कारेकाल है 1899 लेकर 1902 तक इसके सासनकाल की जो घटना है एक तो यहाँ पे देहरादून में रेल का आगमन होता है 1899 और 1900 के आसपास देखो वैसे जो देरादून रेलवे स्टेशन है इसका निर्मान कार्या प्रारम होता है 1897 के आसपास निर्मान कार्या प्रारम होता है और 1999 ये निर्मान कार्या कम्पलीट हो जाता है और उसके बाद यहाँ पे जो रेल का आगमन होता है कब होता है 1900 में ठीक है मार्च 1900 के आसपास 1900 के आसपास देरदोन में रेल का आगमन होता है किसके कुमाओं कमिशनर र.E. हैंबलिन वैसे अगर हम उत्रा खंड की बात करें तो काठ गोदाम में वैसे इससे पहले रेल आ चुकी थी कब हुआ था काठ गोदाम में पहली बार रेल कब चली थी 1884 में 24 अप्रेल 1884 में दोस्तों काठ गोदाम में रेल चली थी और 1884 का आप यहाँ पर देख सकते हैं इस समय कुमाओं कमिशनर कौन था तो वो था यहाँ पर 1884 में फिसर था ठीक है फिसर पन में रेल चली थी सरपर्थम लेकिन दोस्तों 2003 में इस तथे की खोज हुई कि वैसे अगर सरपर्थम रेलवे की बात कि जाए पहली रेल गाड़ी जो एक माल गाड़ी हुआ करती थी वो खांचली वो उत्रा खंके रूड़की में चली थी दोस्तों 22 दिसंबर 1851 में इसका वैसे देखो अब एक्जाम में अगर क्वेशन मंदद तब तो आपको 1853 ही करना है क्योंकि उसकी मालब मानते उसी को है क्योंकि उसकी खोज पहले हो गई थी यह तो दोस्तों 2003 में पता चला किसी खोज में रूड़की में 22 दिसंबर 1851 में 5 किलोमेटर यह रेल चली थी यह क्यों चला गई थी जब उपरी गंगा नहर का निर्मानकार्या चल रहा था तो रूड़की से पिरान कल्यर के बीच चला गई थी 5 किलोमेटर 22 दिसंबर 1851 को यह रेल यह एक माल गाड़ी थी और माल को ढोने के लिए इस रेल को चलाई गया था और प्रारब में इस रेल के जो इंजन का नाम था वो था थॉमसन ठीक है यह भी आपको नोट करना है अगर एक्जामें पूसा जाता है तो अगर एक्जामें इस प्रकार से क्वेशन वनता है कि उतराखन के रुड़की में पहली बार रेल कब चली थी 1851 में चली से दोस्तों ठीक है और और वैसे मैं रेल परिवहन वाली जो बीडियो थी अगर एक्जामें के यहां की जनता को जागरू करने के लिए शिक्षित करने के लिए और यहां पे जो प्रमुख को परतायें थी गडवाल में दोस्तों उसको समाध़ करने के लिए गडवाल यूनियन की इस्थापना की जाती है गडवाल यूनियन अपने विचारों को दोस्तों परसारित करने के लिए 1905 में क्या करती है एक समाचार पत्र का परकाशन करती है मासिक समाचार पत्र जिसका नाम क्या था गडवाली तो जो गडवाली मासिक समाचार पत्र निकला दोस्तों 1905 में इसका प्रकाशन किया गया, किसके द्वारा किया गया, गढ़वाल यूनियन द्वारा किया गया, गढ़वाल यूनियन में जो क्या थे युवा थे गढ़वाल के, उनके द्वारा इस मासिक समाचार पत्र का प्रकाशन किया गया, क्या था इस मासिक समाचार पत्र का 1901 में होती है और इस समय कमिशनर कोन है कुमाओं में र.E. हैमिलिन उसके बाद दोस्तों नैनिताल जेल की स्थापना होती है 1902 और 1903 के आसपास अब दोस्तों उसके बाद हैं आप पे जो नेक्ट कमिशनर है एम डबलू सेक्सपियर 1903 से लेकर 1905 तक इनका कारेकाल रहा है औ गडवाली समाचार पत्र का प्रकासन होता है 1905 में और ये पत्र का प्रकासन किसके द्वारा किया जाता है अभी मैंने आपको उपर बता दिया है गडवाल यूनियन द्वारा 1905 में गडवाली समाचार पत्र का प्रकासन किया जाता है उसके बाद दोस्तों जो कमिशनर बन कारेक्ट एक्जाम में पूची गई हैं यहां पर मैं जिस भी घटनाओं का उल्ले क्यां पर अभी कराऊंगा जो भी कारे इसके सासनकाल में हुए हैं वो सभी दोस्तों एक्जाम में बन चुके हैं अब देखो सबसे पहले 1906 में बात करें तो 1906 में जो ग्लोगी जल विदु परियोजना यह कह हैं आपकी यह आपकी मसूरी में कहां है ग्लोगी जल विदु परियोजना मसूरी का जो भटा फॉल है उस पर निर्मित है दोस्तों यह ग्लोगी जल विदुदु परियूजना मसूरी में इसी था ये भटा फोल में इसी था ये आपको नोट करना है तो कब हो आए इसका कार्य पूरा ग्लोगी जलवित्स पर्यूजना का कार्या 1906 के आसपास इसका कार्या पूरा होता है जब यहाँ पे कमिशनर कौन है जे एम कैमबेल है उसके बाद दूसरी घटना क्या है कुली एजनसी कुली एजनसी की स्थापना कब होती है 1908 में होती है कुली एजेंसी का पूरा नाम था दोस्तों ट्रांसपोर्ट एंड सप्लाई कोपरेटिव एसोसियेशन और इस कुली एजेंसी की स्थापना कौन करता है दोस्तों जोद सिंग नेगी करता है ठीक है इसका नाम क्या है जोध सिंग नेगी जिसकी द्वारा कुली एजनसी की इस्थापना की जाती है इस कुली एजनसी का कारे गया था जैसे आप सभी जानते हैं कि कुली एजनसी यह बहुत पहले से यहां पे पड़ता थी और 1921 में यह समाप्त होती है लेकिन उससे पहले से काफी पहले से यहां पे दोस्तों इसके विरोध होने लग गया था इसके कुली बेगार पर था का और इसलिए जोद सिंग नेगी द्वारा कुली एजनसी के स्थापना की जाती है 1908 में और इसका मुख्य काज था जो कुली थे उनके लिए फंड जमा करना यानि उनको पैसे देना यानि फ्री में किसी से भी कार्या न करवाना तो कुली एजनसी क्या करती थी फंड जमा करती थी और उस फंड से कुलीयों की नियुक्ति करते थी ताकि किसी को निसल के यहां पे ज गिरिजादत नेथानी ये नाम आपको दोस्तों क्या रखना है नोट करना है क्योंकि कई बार इस परकार के question भी आ सकते हैं कि जो कुली agency पढ़ता है इसका विचार सरपुर्थम किसके मन में आया गिरिजादत नेथानी के मन में आया और किसने कुली agency की इस्थापना की 1908 में और जो कुमाओं government garden है इसका कारेबार कोन संबालता है Norman Gill ये इसका कारेबार संबालता है जब कुमाओं government garden की इस्थापना होती है 1909 में और इसमें commissioner कोन है वो है जे एम Campbell जब तक दोस्तों ये नौर्मन गिल इस कुमाओं government garden का इसने कारेबार संबाला माले इस garden की इसने वो किया माले मुख्य यही था इस garden का तो इसको दोस्तों गिल के काल को कुमाओं की बागवानी का विकास का स्वनकाल भी माना जाता है कुमाओं की बागवानी का स्वर्णकाल कुमाओं की बागवानी का स्वर्णकाल दोस्तों मैं यहाँ पे आपको हर फैक्ट बताने का प्रियास करता हूँ यह लिखानी यहाँ यहाँ पे लिख रहा हूँ स्वर्णकाल ये आपको note करना है कि कुमाओं की बागवानी का स्वणकाल किसके सासन को माना जाता है नॉर्मन गिल यानि जब कुलमा के जब ये कुमाओं गुल्मेन्ट गार्डन का मुख्या था अब ऐसा नहीं है कि मलब ये कमिशनर नहीं है ठीक है एध्यान दिनी के बात है नोर्मन गिल इस कुमाओं गवर्मेंट गार्डन का क्या है मुख्या भी और जब तक यह कुमाओं गवर्मेंट गार्डन का मुख्या रहता है तब तक बागवानी का यहां पर इतना विकास होता है कि इसको जब तक यहां का मुख्या रहा इसको कहा जाता है इसके सासन को कहा अपठरानेका स्वानकाल. ये आपको important factors दोस्तों ये आपको note करना है. और दोस्तों आपको बता दो जो सिस जहांपी आपको confusion होता है. आपको चीज कमेंट बॉक्ष में निसम्धय आप पूछ सकते हैं. जहां पर आपको दिक्कत होती है और अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आपके दिक्कत को दूर करने के लिए प्रियाश किया जाएगा जहां पर भी आपको डाउट होता है ठीक है तो यह हो गए यहां पर यहां तक आप समझ गे दोस्तों यहां तक आपको कोई भी दिक्क त्यां पे नहीं होनी चाहिए उसके बाद दोस्तों 1912 आता है और 1912 में Almora Congress की स्थापना होती है Almora Congress की स्थापना कब होती है 1912 में और 1914 अच्छे इसके उसमें हो गया ठीक है इसको नीचे करना आप इसको आप पी विधम के सासनकाल में करना ठीक है 1914 1914 में Almora में Home Rule लीग की स्थापना होती है इसमें दोस्तों बहुत सारे लोग क्या होते हैं Confused होते हैं Confused क्यों होते हैं कि जैसे आप सभी जानते हैं कि जो Home Rule लीग है Home Rule लीग के बार में आप सभी ने पढ़ा होगा तो Home Rule लीग की स्थापना अगर हम देश की बात करें तो सरोपर्थां बाल गंगा धर तिलक ने Home Rule लीग की इस्थापना की थी 1916 में थीक है 28 अप्रेल 1916 में और उसकी बास सितंबर 1916 में किसके द्वारा की जाती है एनि वेसंड के द्वारा Home Rule लीग की इस्थापना की जाती है और बदिर्दत पांडे का कथन था दोस्तों कि हमने चली बुढिया बसंती की होम रूल लीग नहीं खोली है बलकि हमने किसकी होम रूल लीग खोली है बाल गंगा धर तेलक वाली जिसकी इस्थापना होती है 1916 में लेकिन दोस्तों इतिहास कारों का ये मानना है कि उत्रा खण में उससे पहले 1914 में अलमोडा में हम रूल लीग की इस्थापना हो गई थी और ये क्वेशन दोस्तों यूकेट लशी द्वारा एक्जाम में भी पूछा गिया है तो आपको 1914 ही नोट करना है क्योंकि जो आयोग जिसको सही मानता है उसके अनुसार आपको चलना होगा क्योंकि एक्जाम में उसी हिसाब से आयोग क्या करेगा आपको नंबर देगा तो 1914 में यहाँ पे अलमोडा में होमरूल लेकी स्थापना होती है दो कन्फूजिंग तो है दोस्तों उतराखन का इतियास क्योंकि उतराखन का इतियास कोई ऐसी इतियासकार मनलब कुछ तथे ऐसे हैं जो जिनकी पुष्टी अच्छे से नहीं हो पाती है और ना हम उसकी कर सकते हैं और नई इतियासकारों नहीं उसकी पुष्टि उससाब से कर रखिए लेकिन जितना हो सके दोस्तों उतराखना आपको यहाँ पे अपनी तरब से अच्छे से अच्छे से एक्स्प्लें करने कि यहां पे कोशिस करता हूँ हर टोपिक को आपको फैक्ट बताने के कोशिस करता हूँ कि ऐसा हुआ कि हो ताकि आपके मन में संधेह उत्पन नहीं हो तो यहां तक आपको दोस्तों हो गया 1914 वालों आपको यहां लाना है ठीक है क्योंकि इसका 1913 तक ही रहा और 1914 से इसका शुरू हो जाता है पीविधम का तो आप इसको नीची लिख सकते हैं उसके बाद दोस्तों जो नेक्ट कमिशनर बनता है पीविधम और पीविधम का जो कारेकाल है वो है 1914 से लेकर 1924 तक देखते हैं इसके सासंकाल को तो 1915 में गांधी जी आते हैं सरवपर्तम हरिद्वार उ पर आते हैं और सितंबर 1916 को 30 सितंबर 1916 को दोस्तों क्या होता है कुमाओं परिशत की स्थापना होती है कुमाओं परिशत की स्थापना कब होती है 30 सितंबर 1916 और कहां होती है कुमाओं परिशत की स्थापना अगर इस प्रकार से क्वेशन बनता है तो ये होती है दोस्तों नैनी ताल के मजहड़ा में कुमाओं परिशत के बारे में अभी आपको आगे किसी लेक्चर में डिटेल्स में बताए जागा इसकी जितने भी अधिवेशन हुए है 6 अधिवेशन हुए है लगब कुमाओं परिशत के तो उनके बारे में आपको डिटेल्स में बताए जाएगा और देखो जब इसकी स्थापना हुई कुमाओं परिशत की तो इसकी अधिक्सता कोन कर रहे थे राय बहादूर नायरंदत छिपाल तो इस समय यहाँ पर कुमाओं कमिशनर कोन था पी विड़म क्योंकि अभी हमारा मुखे फोकस क्या है कमिशनर आपको देखना है और किसके कारकाल में क्या हुआ है क्योंकि आप दोस्तों कई परकार से यहाँ पर एक्जाम में क्योंशन बने लग गए है और इस परकार से भी क्योंशन बन सकता है कि जब कुमाओं परिशत की स्थापना होई थी तो उस समय कुमाओं का कमिशनर कौन था वो था दोस्तों पी विड़म उसके बाद 1921 में कुली बेगार को पर्था का अंत होता है और ये भी किसके कारेकाल के दोरान होता है पीवढम के ही कारेकाल के दोरान होता है और 1923 में कुली एजेंसी की दोस्तों क्या होती है समापती होती है तो यहां तक दोस्तों आपका किलर हो गया होगा अब आगे बढ़ते हैं और नेक्ट जो कमिशनर आता है वो है N.C. स्थिफ 1925 लेकर 1931 तक इसका कारेकाल रहा है और इसके कारेकाल की महत्वपूर्ण घटना है दोस्तों इसको आप इंपोर्टेंट कीजिए क्योंकि यह क्वेशन यूके PSC द्वारा लेक्ट्रार का जो इसक्रिйनिंग टेस्ट हुआ था उसमें पूछा गया था कि नायक बालिका रक्छा कानून कब बना था 1929 में बना था अब दोस्तों ये नायक बाली का क्या थी और ये नायक बाली का रक्षा कानून क्या था ये आपको समझना है दोखो नायक जाती या कटवाल जाती के बारे में मैंने आपको चंद वंस के बारे में जब बताया था तो वहां पर मैंने भारती चंद आपको पढ़ाय था कटवाल जाती दोस्तो अगर आपने ध्यान से वहां पर पढ़ा होगा तो नायक जाती के बारे में और कटवाल जाती के बारे में ये दोनों एक ही है ठीक है इनके बारे में आपको पता होना चीए वसे कई इतियासकारों के इसमें अलग-लग अवधानाएं हैं लेकिन अधिकांसता इतियासकार जो ये मानते हैं कि नायक जाती की उत्पती कैसे हुई जब भारती चंद ने डोटी अभियान किया था तो वहाँ जो सेनिक गई थे उनके वहाँ के महिलाओं के साथ अवेद संब्न हो जाते हैं और उन्हों महिलाओं से उत्पन जो संताने होती हैं उनको नायक जाती कहा जाता है और यहाँ पे हुआ दोस्तों यह कि जो नायक जाज थी यह उत्राखन की एक जाज थी और इस जाज थी कि कन्याओं को वेश्वा वर्ति में धकिला जा रहता यानि उनसे क्या काम कराए जा रहता वेश्या वर्ति वाला काम इधर इनको धकिला जा रहता अब यहाँ पे जो उस समय यह नायक समाज की दोस्तों एक कुपरथा बन गई थी और इसको अंत करने के लिए यहाँ पे चलाई जाता है नायक सुधार आंदुलन एक महतवपुण आंदुलन था दोस्तों और यह आंदुलन किसके द्वारा चलाई गया जो बदर्दत पांड़ेजी थे गोविन वल्ला पंद मुकंदीलाल इन्होंने इस आंदुलन में महतवपुण भौमिका निभाई थी और इन्होंने देखा है कि यहाँ के कन्याय जो व तो इस लिए इस कुपतः को समाब्त करने के लिए नायक सुधार आंदुलन चलाए गया इसके लिया नायक सुधार समीति बनती है 19 sophisticated तो इसकी बाद यहां सरकार परविए दवाब भना जाता है इस आंदुलन के माद्यम से और उसके बाद दोस्तों नायक बाली का रक्षा कानून 1939 में लाई जाता है ब्रेटिस सरकार द्वारा और इस समय कुमाओं कमिशनर थे एन सी इस्टिप Most important fact दोस्तों important question यहां से बन चकता है नायक बाली का रक्षा कानून के समय कुमाओं कमिशनर कों थे एन सी इस्टिप और इसका मुख्य उद्यस से था कि जो कन्याएं हैं उनको वेश्या वर्ती जो उनसे कराई जाती है उसको निशेद करना तो इस कानून के माध्यम से कन्याओं से वेश्या वर्ति कराना निसेद घोसित किया गया ठीक है तो ये सारे चीदें दोस्तों आपको नोट करना है दोखो 1924 में भी यहां पर क्या होती है नायक सुधार समित की स्थापना होती है तो 1919 में तो कुमाओं परिसाद द्वारा दोस्तों नायक सुधार समित की स्थापना की जाती है लेकिन दोस्तों इस पर कानून बनाने के लिए बिरिटिस सरकार द्वारा नायक सुधार समित की स्थापना 1924 में की गई तो देखो समिति दोनों समितियों का नाम एक ही ही है लेकिन ये कुमाओं परसा द्वारा इसकी स्थापना की जाती है इसकी स्थापना की जाती है किसकी द्वारा बिटे सरकार के द्वारा ताकि इस पर कानून बन सके क्योंकि एक समीती बनती है पहले समीती ही बनती है वो निरिक्षन करती है और इस समीती का दोस्तों जो अध्यक्ष नियुक्ट किया गया NC STIF को जब देखो NC STIF इस समय क्या है कमिशनर नहीं है तो अध्यक्ष भी NC STIF को ही बनाई गया और 1935 में ये कमिशनर भी नियुक्त किये जाते हैं और इन्हीं के कारेकाल के दोरान दोस्तों अधिनियम पारित होता है 1928 में और अधिनियम ही बाद में क्या बनता है कानून बनता है 1939 में तो काफी डिटेल्स में दोस्तों हर यहाँ पर आपका कन्फूजन मैंने दूर कर दिया है आपको यहाँ पर कोई फी कन्फूज नहीं होना चीए तो यहाँ से दोस्तों UKPSC ने ये लेक्सरार के प्री एक्जाम में यहाँ से एक क्वेशन भी पूछा था अब आगे बढ़ते हैं अब देखो हाँ एक और दोस्तों यहाँ पर महत्पूण घटना होती है 1930 में कुमाओं वाटर रूल्स देखो कुमाओं वाटर रूल्स वेसे कब आए गए था 1917 में 1917 में किसका कारेकाल था पी विढम के कारेकाल में 1917 में दोस्तों कुमाउं वाटर रूल्स आता है यहाँ पे वाटर परबंदन के लिए और उसके बाद 1930 में कुमाउं वाटर रूल 1917 में संसुधन करके 1930 में उसे क्या किया जाता है संसुधित क्या जाता है तो यह भी आपको नोट करना है 1930 में भी फिर से कुमाउं वाटर रूल्स संसुधित करके पुनहा उसको लागो किया जाता है तो पर्थम वाला जो कुमाउं वाटर रूल्स था वो 1917 में पारित किया गया उसके बाद दोस्तों एनसी इस्टिप के बाद जो कुमाउं कमिशनर बनता है वो बनता है LM स्टब्स और LM स्टब्स इसका कारकाल है 1931 लेकर 1933 और इसके कारकाल में दोस्तों 1932 में क्या होता है राज के उध्यान चोबटिया में हिल फूर्ट रिसर्च इस्टेशन की स्थापना की जाती है हिल फूर्ट रिसर्च इस्टेशन की स्थापना कहां की जाती है चोबटिया में की जाती है कब की जाती है 1932 में और इस समय किसका यहाँ पे कौन कमिशनर कुमाउं का LM स्टब्स उसके बाद कुमाओं कमिशनर बनता है एल ओ गोयन ठीक है एल ओ गोयन 1933 से लेकर 1935 तक और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों जो भूबंदोबस्त वारा टोपिक है उसका हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे ठीक है जो भी ब्रिटिसस के बहुत सरे फैक्ट बता दिये दोस्तों मैंने आज आज आपको ब्रिटिस कमिशनर के कारेकाल के दोरान जो भी महितवपूर्ण घटनाए हुई है और यहाँ से एक्जाम में कई बार क्वेशन बन भी चुके हैं और आगे भी लगातार बनते जाएंगे तो नेक्ट जो एल ओगोयन 1935 से लेकर 1935 तक और उसके बाद जो नेक्ट कमिशनर बनता है E.W. Iverson 1935 से लेकर 1949 तक तो इसके कारेकाल में एक तो 1936 में क्या होता है अल्मोडा में 1936 में अल्मोडा में क्या होता है विवेकानन्द परवतिया करसी अनुसंधान संस्थान की इस्थापना होती है स्वामे विवेकनन परवतिया करिशी अनुसंधान संस्थान की इस्थापना 1936 में अलमोडा में होती है और उसके बाद 1937 में अलमोडा के चनोदा नामक इस्थान पर ही क्या होता है सांतिलाल त्रिवेदी द्वारा गांधी आसरम की इस्थापना भी की जाती है ठीक है और ये एक मुख्य केंदर था दोस्तों सोतंता संगराम का उसकी बाद जी एल विवियान 1949 से लेकर 1941 तक इसका कारेकाल रहा उसकी बाद 23 वा है टी जे सी एक्टन 1941 लेकर 1943 तक अगर देखो क्वेशन इस प्रकार से भी बन सकता है कि 1922 के जो भारत छोड़ो अनलोन था उस समय कुमाओं कमिशनर कुन था तो टी जे सी एक्टन था और उसकी बाद नेक्ट जो कमिशनर बनता है डबलू डबलू फिनले 1943 से लेकर 1947 तक देखो इस भी जो भी महतपून घटना है उसको हम उत्राखन चुतनता संग्राम आंदुल में जानेंगे क्यांकि फिर एक देखो यह यह पर्टिकुलर टोपिक है और उसके बारे में अगर वो सारी घटाएं हम यहां बताने लग गए हैं तो आपको confusion create हो सकता है तो वो हम proper एक क्या है इस्टे बाइस्टे पूहाँ पे आगे उसको cover करेंगे और जो लास्ट दोस्तों कमिशनर है के एल महता 1947 से 48 तक क्योंकि उसके बाद क्या है यहाँ पे 47 में भारत स्वतंतर हो जाता है और कुमाओं का पर्थम भारतिया कमिशनर नियुक्त किया जाता है के एल महता को और कुमाओं कमिशनरी इनके सासनकाल में इनके कारिकाल में स्वतंत्र हो जाती है और दोस्तों मैं आपको एक question दे रहा हूँ ये आपको comment box में बताना है कि वर्तमान वर्तमान में कुमाउं कमिशनर कौन है ये आपको comment box में बताना है और दोस्तों इसके details वाले notes आपको वीडियो के डिस्क कुशन में हमारी e-book मिल जाएगे हिस्टी की उसको आप लेके इसके details notes बना सकते हैं इसी परकार से जिस परकार से आपको यहाँ पे इस lecture में पढ़ाए गया है तो दोस्तों आपको यह lecture कैसा लगा जरूर comment box में बताएं और बीडियो कैसे लगी और बीडियो अच्छी लगी तो बीडियो को like और share जरू करें बीडियो कैसे लगी comment box में जरू गताएं मिलते हैं दोस्तों नेक्ट विसा तब तक के लिए धन्यवाद